Hello friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे अपनी चैनल vibha's life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, हम लोग भी अच्छे हैं। सो फ्रेंड्स, अभी बज रहा है दोपहर का ढाई और मेरे यहाँ जैसा कि आप लोगों को पता है मॉर्निंग ड्यूटी चल रहा है, तो उनको कुछ नाश्ते में शाम को चाहिए। तो कल बोल रहे थे कि उनको कुछ हलवा खाना है, तो हम बोले किस चीज़ का, तो बोले आटे का ही बना दो। फिर कल बनाने जा रहे थे तो बोले अच्छा नहीं कल बनाना। तो आज हम जा रहे हैं हलवा बनाने। आटे का तो नहीं बनाएंगे क्योंकि आटा का फिर कभी बना लेंगे, आज बनाएंगे कुछ अलग, मतलब मिक्स करके आटा। तो चलिए बनाते हैं, आज उनको हलवा बना के देंगे क्योंकि आज उनको <laughs> पता नहीं है कि हम क्या बनाएंगे। ऐसे मीठा तो मेरे घर में कोई खाता ही नहीं है, उनको भी मीठा नहीं पसंद है, लेकिन पता नहीं क्यों उनका कल अचानक मन हुआ कि हलवा खाना है। कभी-कभी होता है ना, मन करता है मीठा खाने का, तो कल उनका मन हुआ कि हमको हलवा खाना है, तो हम बोले ठीक है बनाएंगे। तो आज चलिए किचन में बनाते हैं हलवा।
सो फ्रेंड्स, हम आ गए किचन में और ये देसी घी ले लिए हैं कढ़ाई में और उसके बाद ये डाल दिए हैं सूजी, जिसको कि रवा भी बोलते हैं, सूजी रवा जो भी बोल लीजिए। तो ये थोड़ा सा इसको भून लेंगे इसका कलर चेंज होने तक। आ, अभी मतलब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये तो बोली थी आटे का बनाएंगे <laughs> आटे का मतलब मिक्स, हम मिक्स हलवा ही बनाएंगे, लेकिन आटे का नहीं, आ, सूजी और बेसन का बनाएंगे। तो देखिए आ, ये अभी हम सूजी डाल दिए हैं और इसको भूनने के बाद इसमें बेसन डालेंगे। ये हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है और ये आगे आगे देखिए इस हलवा का बनाने में क्या फ़ायदा है, बड़ा फटाफट से बन भी जाता है। अगर किसी का ना एकदम फटाफट से किसी चीज़ का हलवा खाने का मन करे तो सूजी तो है ही कि फटाक से बन जाता है, लेकिन ये सूजी का केवल अगर नहीं खाने का मन है तो इसमें थोड़ा सा बेसन डाल दीजिए। देखिए सूजी अभी मेरा हो गया है, कलर चेंज हो गया है, तो इसमें जितना हम सूजी डाले थे उतना ही बेसन भी डाल दिए हैं। आ, मतलब आ, जितना सूजी उतना बेसन। अब बेसन को भी अच्छे से भून लेंगे। ये जो थोड़ा सा आ, गुटकी गुटका है उसको फोड़ देंगे पलटे से ही और इसको भून लेंगे। और इसमें आप लोग चाहें तो ज़्यादा घी डाल सकते हैं, लेकिन हम आ, आप लोगों को तो पता है हम थोड़ा कम घी तेल खा रहे हैं, तो थोड़ा सा कम किए हैं। और उनको भी, बिट्टू के पापा को भी कम तेल घी खाना है, तो इसलिए इसमें आप और घी डाल सकते हैं, देसी घी, जो कि और डालेंगे तो और टेस्टी होगा। और ये देखिए एकदम भुना के तैयार है मेरा बेसन और सूजी।
एकदम बढ़िया से भुना गया है। और ये देखिए अब इसमें हम डाल रहे हैं पानी। अब पानी को पकने भर का, इसमें हम कोई नाप तोल के नहीं डाल रहे हैं, अंदाजे से ही काम करते हैं। ज़्यादातर तो, ज़्यादातर क्या हमेशा हमारा अंदाजे से ही काम होता है। शुरू से हम अंदाजे से करते आए हैं, अभी तक करते हैं और अंदाज़ा एकदम सही सटीक बैठता है मेरा। तो अभी पानी के बाद चीनी डाल दिए हैं। चीनी डाल के इसको मिक्स कर लेंगे एकदम बढ़िया से। खुशबू बहुत ही बढ़िया आ रही है, वाह सच में खुशबू तो बहुत ही मस्त है। तो इसमें अभी थोड़ा सा हमको पानी कम लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे। अब पानी के जगह इसमें दूध भी डाल सकते हैं, दूध डालेंगे और ज़्यादा घी डालेंगे तो ये ये हलवा सोचिए कितना मतलब और टेस्टी बन सकता है। लेकिन ये हम डाइट के हिसाब से बना रहे हैं, तो जो ज़्यादा मीठा, ज़्यादा घी और ज़्यादा फैट जैसे नहीं खाना चाहता और उसका खाने का मन है हलवा, तो वो फिर इस तरीके से बना सकते हैं हलवा आ, सूजी और बेसन का। तो अभी इसको अच्छे से भूनेंगे हम आ, सूजी और बेसन भू, मतलब भुना तो गया है, पानी डालने के बाद भी इसको अच्छे से पका लेंगे। कढ़ाई छोड़ने तक। घी तो थोड़ा सा ही डाले हैं लेकिन फिर भी कढ़ाई तो छोड़ेगा ही, कढ़ाई छोड़ने तक इसको अच्छे से पकाएंगे। और इसमें अगर आप दूध डालेंगे ना तो और एकदम बढ़िया टेस्टी हो जाएगा। ये देखिए कितना मस्त एकदम दानेदार खिला खिला बना है। और इसमें अब हम थोड़ा ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और इसी में छोटी इलायची का पाउडर वो भी हम इसी में कूट के डाल दिए हैं, मतलब साथ में ही ड्राई फ्रूट्स के साथ में ही छोटी इलायची का पाउडर भी कूट के डाल दिए हैं। अब इसका खुशबू और ही मस्त एकदम ज़बरदस्त आ रहा है। जो इलायची का, इलायची पाउडर का खुशबू होता है ना, बहुत ही बढ़िया। और अभी तुरंत उसको कूट के डालिए हुए तो वो और अच्छा रहता है। वो बाज़ार वाला कूटा हुआ पाउडर वो मज़ा नहीं देता, जो तुरंत कूट के डालिए इलायची पाउडर वो बहुत टेस्टी होता है और बहुत ही बढ़िया खुशबू आता है। तो अभी देखिए ये पूरा कढ़ाई छोड़ रहा है एकदम बढ़िया से, जो कि हम घी मतलब दो चम्मच डाले थे, उससे ज़्यादा नहीं। तो दो चम्मच पिघला हुआ घी नहीं डाले थे, <laughs> वो पूरा मतलब आ, जमा हुआ। आजकल ठंडी है तो घी पूरा जम गया है, टाइट हो गया है। तो वो ऐसे का हम दो चम्मच डाले थे, तो आप लोग अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि वो ऐसे अगर दो चम्मच डालिए तो वो पिघल के कितना सारा हो जाता है। तो ये हम दो लोग को खाने के, खाने का हलवा है तो दो चम्मच डाले हैं, एक एक चम्मच <laughs> दोनों लोग के हिस्से में आएगा, इस तरीके से हम काउंट किए हैं। और एक चम्मच घी तो खाना।
ज़रूरी है, किसी को भी गुड फैट है तो बॉडी में जाना ज़रूरी है। तो अभी देखिए मेरा हलवा बन के तैयार हो गया और ये अभी तो वो ड्यूटी से आए नहीं हैं, अभी तीन का सीटी लगा है तो उनको अभी पंद्रह से बीस मिनट लगेगा आने में। तब से हम सोचे हम ही टेस्ट कर लेते हैं कैसा बना, एकदम रहा नहीं जा रहा है बिना खाए, तो थोड़ा सा चखेंगे फिर अपना आएंगे तो उनके साथ खाएंगे। ये है थोड़ा सा, अभी इसको ढक देंगे तो ये गर्म ही रहेगा। अभी आते होंगे, तीन का सीटी लगे हुए भी पाँच मिनट हो गया तो वो दस मिनट के अंदर आ जाएंगे, तो फिर खाएंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया एकदम बन के तैयार हुआ है। अगर आप लोगों का मीठा झटपट से मीठा खाने का मन करे ना तो बस इसी को बना लीजिए, ये एकदम बढ़िया दानेदार बनता है। आ, बेसन आ, सूजी डालने से बेसन का हलवा का टेस्ट भी बढ़ जाता है। और ये देखिए एकदम मूंग दाल के जैसा इसका मतलब एकदम दानेदार बनता है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स ये रहा मेरा आज का शाम का नाश्ता मीठे में। आ, आज उनका मीठा खाने का कल से ही मन है तो हम सोचे आज बना के खिला ही देते हैं, पतिदेव खुश हो जाएंगे और पतिदेव खुश हैं तो सब बढ़िया है, है ना। सो फ्रेंड्स अब हम तो चले खाने। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और जो नए हैं मेरे चैनल पे वीडियो देख रहे हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके आप भी मेरे परिवार का हिस्सा बन जाइए। मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।